दिल्ली में किसानों के आंदुलन में शामिल होने जा रहे महराष्ट के किसानों को मेवाद बॉर्डर पर रोग दिया राजिस्थान और हर्याना के मेवाद बॉर्डर पर भारी पुलिस बलते ना थी किसानों की वंशा थी कि किसे तरहे हर्याना फुलिस के बंदोबस को रोंदते हुए वो पहले मेवात और उसकी बाद ग्रुग्राम की दिली जैपुर नैशनल हाइवे पर पहुँच उसे जाम कर दे लेकिन प्रदेश उसरकार ने हर्याना से सटे तमाम बॉडर पर भारी पुलिस बंदोबस की तनाती की हुई है महराज से और यहां तक हर्याने तक कितने जिगे आपको रोका गया बीच में एक तो यूपी के पूलिस ने भी अच्छा सयोग किया खाने गिने का सब क्या अनुलन कारी है आप तो कही दाश्चतवारी नहीं है तेकिन यूपी और हर्याना की पूलिस इनकी ताना शाहिए है इन्होंने रोखा है पहले बोले भरतपूर से जाओ फिर भरतपूर से बोले तो नहीं आप आइसा करो कामा से जाओ ऐसा इतना गुमाया सब किसान थंडी में विचारे बैठे दे रस्ते पे अब हर्याना पूलिसे कैसा आपके वेवार करें यह प्रस्ताव किया है कि हमारे पास इतनी टूविल रहे वह आपज जाएंगे प्रसासम के दौर आपको यहां पर बताया रहा है अभी वह आएजी से किससे बात कर रहे हैं पता चलते अभी क्या निर्ने लेते नहीं तो हम यहां बैठे रहेंगे यहां से हम रगतदान करके आए फुन बाहना तो महीं चाहते पोलिस की लाटी चलेंगे तो खाएंगे पुन बहाएंगे यहां जाना कहा जा रहे हैं पड़वड में जाएंगे जा अच्छा इसे जो बिल के बारे में क्या कहना चाहते हो इसके क्या है कि बील के अंदर अभी आपका घर अगर पानकाम शुरू करना है आपको तो आपकी राय लेंगे क्या बाजुवालों की लेंगे युशु def Помilicum सर्कार किसान बूर रहे है उस तरके से भी ला आपके अब किसान जो बूलने वह वह बिल लाना चाहिए ये यह आदानी और अम्मानी जो बोर रहा है वह भी ला रहे है इतना भरग है उसमें तो क्या लगता है शर्कार को शुख में पढ़ेंगे उनका बाप का राज थोड़ा आए जैसे किया नाम है फार्मर किसान इसके विरोध कर रहे हैं पूरे देश में और सरकार इसके खिलाप है क्या कहना था देखो हम अन्ना दाता किसान है है हम अब यह पिल आपने मांगा था सरकार से हमने तो मांगा नहीं हमने मांगा था पचास टक्य मुनाफ़ा लेकर दाम दो जी ने पंद्रा टक्के भी दिया ने जी पाशन तो ऐसा किया कि वैसे सो गया हो जी अगर तुम सच देश्वफ से हो तो आपने कहा था साथ साल कॉंग्रेस के और साथ दिन मोदी जी के हम पचास टक्य मुनाफ़ा लेकर दाम देंगे तो इतना जूट देश का प्रंतबदान अगर इतना जूट बूलता होंगा और किसान के हालत इतनी बेकार करते होंगे इतने दिन से आंदूलन चापने तो यह तो बोर रहे दरसल किसान आंदूलन दिनों दिन केंदर सरकार के साथ साथ दिल्ली सिसटी सीमांत सरकारों को जूसमें हरियाना प्रमुकते हैं और यूपी सरकार के लिए बड़ी परिशानी का सबब बनता जा रहा है हरियाना में जहां सिंधू बॉर्डर पर लागों किसानों ने तमाम सरकारी तंत्र को घुटनों पर लाग खड़ा किया है तो वहीं यूपी के बॉर्डर पर भी किसानों के दिगच नेता, राकेश टिकेट और उनके हजारों किसानों ने दिल्ली की सप्लाई को बाधित किया हुआ है जहां सेकडों किसान पलवल बॉर्डर पर धरना दिये बैठे है